नमस्कार, मैं हूँ कान्ता, राजिश्थानी रसोई में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे इटली सेंडवीच अब तक तो हमने बच़े हुई इटली से फ्राइड इटली बनाई थी आज हम बच़े हुई इटली से सेंडवीच बनाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सब्सक्राइब कीजिए राजस्थानी रसोई चैनल को और बेल आइकन को दबाईए न्यू रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए इटली की सेंडूश बनाने के लिए हमने यहां बच्ची हुई इटली है इटली की वीडियो की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक में मिल जाएगी चार उबलेवे आलू, दो बारीकटेवे प्याज बारीकटा में हरा धनिया एक बारीकटी हरे मिर्ची आदा चोटा चमच जीरा, आदा चोटा चमच हल्दी पाउडर एक चोटा चमच लाल मिर्ची पाउडर एक चोटा चमच चाट मसाला आदा चोटा चमच अमजूर पाउडर एक चोटा चमच नमक या स्वात के अनुसार मसाला बनाने के लिए तेल और सेंड्विश बनाने के लिए घे सबसे पहले हम एक बतन में दौ चमश के तरीप ली ट्यालकर तेल को अच्छा गरम आठेख करनें गरम तेलमे हम जीरा डालेंगे हब इसमें हम हल्दी प्याजच को हम हल्का बॉल्डन गाउने तक भून लेंगे दाश को भून दे के बाद हम इसमें मसाले एड करेंगे लाल मृस्टी पाउडर नमक चाट मसाला और अम्चुर पाउडर सभी कुछ इसे मिला देंगे तो देखिए मसाले सब सिक चुके हैं अब हमने जो अलू यह बाल के रखे के इसको मेश करकर एंसमें डाल देंगे घुरिक इसमें महरा दन यह डालेंगे और सभी को तो ने कुछ तर्हें कर देंगा कि अटे की इस तरह अलु का मजला बनकर तयार है कि एसके-प्रइम को ओफ कर देंगे मसाल अबना हो चुका है इससे हम इक लिपे लगाएंगे हागि इथ से इस तरह से मसाले लगाएंगे और धूसरी से इक लेकर कर देंगे तो देख इस तरफ तो देखे इस तरह हमाले सेंड्विच भरकर तैयार है अब विज़की लेंगे कि लिए लें दूर्श को सेख लिए हमने पहले से तवा गढ़ गरम करके रखा था इसमिस्व था गे लगाएंगे और इस भी हम इटली के सेंडुश रखेंगे गेस की फ्लेम को मेडियम रखना है और हम इसे हलका हलका प्रेस करते भी देखना है सेंडुश जब एक सार से सीख जाए तो इसकी दूसरी तरफ प्लेज लाएंगे और इसको पलट देंगे कि देकी कितने इत करके त्यर्व करेंगे और आपने को करेंगे पाद आद ये खाने में टेस्टी होती है, हेल्दी भी होती है, इस तरह ये रेसिपी आप भी बनाएए, अपने फेमिली को खिलाएए, आप खाईए और अपने न्वोव हमसे शेर कीजिए